मुंबई एरपोर्ट पर 24 लाग के नकली नोट पकड़े गए हम आपको बता दे रविवार को क्राइम ब्रांच ने नकली नोट पकड़ी कई पुलिस अधिकारी दंग रहे गए और कई सवाल भी खड़े हुए आखिर ये नकली नोट 24 लाग कहां से कैसे लाया जा रहा था 2000 के नकली नोट पाकिस्तान में छपी है दुबई से होते हुए मुंबई पहुची पहली बार ऐसी वारदाद पैसो के मामले में सामने आया अब अब तक सोना पकड़ा जाता रहा है और रविवार को जो क्राइम ब्रांच ने 24 लाग पकड़ी पुलिस तो पुलिस लोग भी जो है दंग रहे गए दुबई से पैसे लेकर आ रहे है आरोपी को फिलहाल गिरपतार कर लिया गया है और वो बताया जा रहा है कि कलवा का रहने वाला है फिलहाल आरोपी को गिरपतार कर लिया गया है और क्राइम ब्रांच इस नखली नोटों के बारे में पूश्ताज कर रही है क्योंकि देखने में तो असली नोट दिखाई दे रही है कराची की पाकिस्तान सिक्योर्टी प्रिंटिंग कर्पूरेशन में छपे हैं ये नोट अब डावा ये भी किया जा रहा है कि इसके पीछे डी कमपनी का हाथ तो नहीं है इस नोट के पीछे असली राज क्या है जो पुलिस पूस्ताज कर रही है आरूपी से लिकिन एक और बात सामने आई है 24 लाग के साथ पकड़ा गया जो आरूपी है वो कलवा का रहने वाला है ताजा तकिन खबरों के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आईकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें